तो आपने देखा कि किस प्रकार किसी वस्तु की मात्रा में जब हम वृद्धि करते जाते हैं तो कुल लागत के साथ-साथ सीमांत लागत में भी परिवर्तन होता जाता है। अभी तक हम टेबल के आधार पर जिन ग्राफों को हमने देखा, हमने देखा कि वहाँ पर यू शेप की, अंग्रेजी के यू आकार की प्रकृति आकृति हमको प्राप्त हो रही है। तो क्यों ये यू आकार की आकृति बनती है, इसका कारण जान लेते हैं। कहीं ना कहीं इसका एक मुख्य कारण है तकनीकी बचतें, यानी कि आंतरिक बचतें हम कह सकते हैं कि जब हम उत्पादन में वृद्धि करते हैं, उत्पादन के साधनों की इकाइयों को जब हम बढ़ाते हैं तो उससे जो हमको उत्पादन में वृद्धि प्राप्त होती है उससे कहीं ना कहीं उस फर्म में बहुत सारी बचत होने लगती है, आंतरिक बचतें होती है। यही कारण है कि हमको यू शेप की एक जो आकृति है वो ग्राफ में प्राप्त होती है। तो कौन-कौन सी वो आंतरिक बचतें हैं वो हम देखते हैं। सबसे पहली बचत हम कह सकते हैं कि तकनीकी बचतें। जब हम उत्पादन की मात्रा में वृद्धि करने के कारण बहुत सारे नए तकनीक, बहुत सारे विशिष्ट उपकरणों का जब हम प्रयोग करते हैं तो जाहिर सी बात है कि उससे प्रोडक्शन में बहुत वृद्धि होती है। तो यहाँ पर हमको कम लागत पर अधिक उत्पादन प्राप्त होता है, यानी लागत हमारी कम आती है लेकिन विक्रय से हमको लाभ ज़्यादा मिलता है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर बचत जो है फर्म को वो होती है। दूसरी अगर हम बचत की बात करें तो हम देखते हैं कि श्रम संबंधी बचतें भी हमको प्राप्त होती हैं। जब हम श्रम विभाजन करते हैं या हम विशिष्टीकरण का प्रयोग करते हैं तो वहां पर हम प्रयास करते हैं कि प्रत्येक श्रमिक को उसकी योग्यता, उसकी कार्य क्षमता या उसकी कार्य कुशलता के अनुसार ही कार्य दिया जाए। और जब हम ऐसा करते हैं, जब श्रमिकों को उनकी योग्यता या कार्य क्षमता के अनुसार कार्य दिया जाता है तो वो बहुत ही मन लगा के काम करते हैं, यानी कि बहुत अच्छे तरीके से उत्पादन में वो सहयोग देते हैं। तीसरी बात ये भी हो सकती है यहाँ पे कि हमको विपणन का लाभ भी यहाँ मिलता है। जैसे हमने पहले अध्याय में भी देखा कि विज्ञापन या विपणन जो है उसमें हम एक बार जब खर्च कर देते हैं तो उत्पादन में फिर कमी हो या वृद्धि हो या किसी भी प्रकार का कोई परिवर्तन हो, उससे विज्ञापन से जो लाभ है वो हमको लंबे समय तक मिलता रहता है। तो ये जो एक हम लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट कर देते हैं, यहाँ पर एक लंबा खर्च जो हम पहले से कर देते हैं उसका लाभ हमको काफी लंबे समय तक मिलता रहता है। एक और बचत यहाँ पर मिलती है कि जो प्रबंधकीय बचतें होती हैं, यानी कि हमने अपने फर्म में जो प्रबंधक या जो कर्मचारियों का जो हमने चयन किया है वो काफी कार्यकुशल होते हैं, योग्य होते हैं, निपुण होते हैं, तो उनकी जो प्रबंधकीय क्षमता का लाभ होता है वो भी फर्म को काफी लंबे समय तक मिलता रहता है। तो ये वो चीजें हैं जब हम देखते हैं कि जो लागत वक्र है इन्हीं बचतों के कारण वो पहले जब उत्पादन की मात्रा में हम वृद्धि करते हैं तो कई बार वो गिरती हुई अवस्था में प्राप्त होता है, फिर वो उत्पादन बढ़ने लगता है।
अब अगर हम औसत और सीमांत लागत में संबंधों की बात करें तो काफी महत्वपूर्ण संबंध है इनमें। जैसे कि हम देखते हैं कि दोनों को ही कैलकुलेट करने के लिए हम जो फॉर्मूले यूज करते हैं एक्चुअली वो भी आपस में बहुत संबंधित होते हैं। जैसे अगर हम देखें कि यहाँ पर जब हमको औसत लागत ज्ञात करनी होती है तो हम फॉर्मूला लगाते हैं औसत लागत बराबर कुल लागत बटे उत्पादन की मात्रा। और अगर हमको सीमांत लागत ज्ञात करनी है तो हम फॉर्मूला लगाते हैं कुल लागत में परिवर्तन बटे उत्पादन की मात्रा में परिवर्तन। तो कहीं ना कहीं औसत लागत के साथ साथ सीमांत लागत ज्ञात करने के लिए भी हमको कुल लागत और उत्पादन की मात्रा तक पहुंचना ही पड़ता है। तो एक तो ये संबंध है। दूसरी अगर हम बात करें तो अभी हमने जो अगर हम इस टेबल के आधार पर बात करें तो हम देखते हैं कि सीमांत लागत जो है वो औसत लागत के साथ साथ उसमें परिवर्तन होता है। क्या होता है कि जब उत्पादन की मात्रा में वृद्धि होती है तो औसत लागत घटती है, जैसे कि हम टेबल में देख रहे हैं औसत लागत घटती है, लेकिन अगर हम सीमांत लागत की बात करें तो वो इससे ज्यादा स्पीड में घट रही है। अगर हम इस टेबल में औसत लागत को देखें और सीमांत लागत को देखें, अगर हम पहली से पांचवी इकाई तक को देखें तो हम देखते हैं कि जिस स्पीड में औसत लागत घट रही है उससे कहीं ज्यादा स्पीड में सीमांत लागत घट रही है। वैसे ही अगर बढ़ोतरी की बात करें कि उत्पादन की मात्रा में कभी वृद्धि अगर होती है, साधनों में अगर हम वृद्धि करते हैं तो वहां पर जब हम औसत लागत और सीमांत लागत का संबंध देखते हैं तो इस टेबल में भी हम देख पा रहे हैं कि छठवीं से सातवीं इकाई, आठवीं इकाई के प्रयोग की अगर हम बात करें तो वहां पर हम देखते हैं कि सातवीं और आठवीं इकाई में हम देखते हैं कि औसत लागत तो बढ़ रही है, लेकिन सीमांत लागत जो है वो उससे भी स्पीड में बढ़ रही है। यानी घटने की दशा हो चाहे बढ़ने की दशा हो, दोनों एक दूसरे से संबंधित होकर ही घटते या बढ़ते हैं। चौथा एक इसमें महत्वपूर्ण संबंध ये भी होता है कि जैसा कि अब तक हमने देखा कि जिस स्पीड में औसत लागत जो है वो बढ़ती है उससे कहीं अधिक स्पीड में सीमांत लागत बढ़ती है। यानी कि कुल मिलाकर ये कहा जा सकता है कि ये सीमांत लागत का जो वक्र है ये औसत लागत के वक्र को अगर हम इस टेबल का ग्राफ बनाते हैं तो दोनों वक्र एक दूसरे को उस स्थान पर काटेंगे जहां कि यहाँ औसत लागत वक्र को जब काटेगा तो ये न्यूनतम होगा। जैसे कि हम टेबल में देखते हैं कि जब सातवीं इकाई का प्रयोग जब किया गया, जहां पर ये जो औसत लागत थी 177.9 थी, ये न्यूनतम औसत लागत है अब तक की उस टेबल के अनुसार ये, और जबकि सीमांत लागत जो है वो 150 थी। तो जब हम ग्राफ बनाएंगे तो हम देखेंगे कि ये इसी बिंदु पर एक दूसरे को काटेंगे।
और ये जो बिंदु है ये वो बिंदु होगा जहाँ पर एक हम कह सकते हैं कि सर्वोत्तम उत्पादन क्षमता की कैलकुलेशन हम वहाँ पर कर पाएँगे।
औसत लागत और सीमांत लागत के संबंध को हम इस रेखा चित्र और टेबल की सहायता से समझेंगे। इस टेबल में उत्पादन की इकाइयाँ, औसत लागत और सीमांत लागत दिया हुआ है। हम देख रहे हैं कि जैसे जैसे उत्पादन की इकाइयों में वृद्धि होती जा रही है, औसत लागत कम होता जा रहा है, घटता जा रहा है और एक निश्चित सीमा के बाद फिर ये बढ़ता है। वैसे ही सीमांत लागत के बारे में हम देख रहे हैं कि जैसे जैसे उत्पादन की अतिरिक्त इकाइयों में वृद्धि की जा रही है, सीमांत लागत घटती जाती है और फिर एक निश्चित सीमा के बाद ये बढ़ने शुरू कर देती है। इस टेबल में हम देख रहे हैं कि जब उत्पादन की इकाई शून्य से बढ़ाकर एक की गई तो औसत लागत 800 थी और उस समय सीमांत लागत 300 थी। जब उत्पादन की इकाई को बढ़ाकर दो कर दिया गया तो औसत लागत 450 और सीमांत लागत 100 हो गई। जब उत्पादन की इकाई को दो से बढ़ाकर तीन कर दिया गया तो औसत लागत 450 से घटकर 316.7 हो गई और सीमांत लागत भी 100 से घटकर 50 हो गई। वैसे ही जब उत्पादन की इकाई को चार कर दिया गया, यानी कि तीन से बढ़ाकर चार कर दिया गया, तो औसत लागत 316.7 से घटकर 345 हो गई और सीमांत लागत 50 से घटकर 30 हो गई। कुल मिलाकर ये पूरा टेबल ये बताने का प्रयास कर रहा है कि जैसे जैसे हम उत्पादन की इकाइयों में वृद्धि करते जाते हैं, औसत लागत पहले धीरे धीरे घटता जाता है और फिर एक निश्चित सीमा के बाद वो बढ़ता है। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर कि आठवीं इकाई के प्रयोग पर औसत लागत, यानी कि जब हमने आठ इकाई का प्रयोग किया तो औसत लागत एक थी, लेकिन जब हमने नौ इकाई का प्रयोग किया, यानी कि आठ को बढ़ाकर नौ कर दिया, तो यहाँ पर औसत लागत दो सौ बाईस दशमलव दो और जब हमने दस इकाई का प्रयोग किया तो वो बढ़कर 280 हो गई। बिल्कुल इसी तरह सीमांत लागत के बारे में भी हम कह सकते हैं कि सीमांत लागत जैसे जैसे उत्पादन की इकाइयों का प्रयोग हम बढ़ाते गए वैसे वैसे पहले तो वो घटती गई, लेकिन इस टेबल में हम देख रहे हैं कि जब हमने छठवीं इकाई का प्रयोग किया, यानी कि छह इकाई का प्रयोग हमने किया तो सीमांत लागत 100 थी, और जब हमने इसे बढ़ाया, यानी कि छह की जगह हमने सात इकाई का प्रयोग किया तो सीमांत लागत 150, फिर 250, फिर 500 और 800, इस प्रकार से वो बढ़ने लगी।
ये पूरा टेबल औसत लागत लागत और सीमांत लागत के संबंध को इस प्रकार बताता है कि उत्पादन में वृद्धि होने पर जब औसत लागत घटती है तो सीमांत लागत औसत लागत से कम रहती है, जैसे कि हम टेबल में देख रहे हैं। एक चीज़ ये भी टेबल में देखने को मिल रही है कि औसत लागत जब कम हो रही है तो सीमांत लागत और भी अधिक गति से कम हो रही है, जैसे यहाँ पे हम देख देख रहे हैं। वैसे ही हमने यहाँ पे देखा कि सीमांत लागत औसत लागत की अपेक्षा शीघ्र बढ़ना भी प्रारंभ कर देती है। अगर यहाँ पे देखा जाए तो सीमांत लागत जो है वो औसत लागत से ज़्यादा स्पीड में बढ़ रही है। इसका एक अर्थ यह भी है कि सीमांत लागत वक्र जो है वो औसत लागत वक्र को उसी बिंदु पर काटता है जहाँ पर औसत लागत न्यूनतम होती है। यानी कि हम यहाँ पर देख रहे हैं कि औसत लागत जो जहाँ पे सबसे कम है, जहाँ पे सबसे न्यूनतम है, यानी कि सातवें इकाई, सात इकाई के प्रयोग पर जब वो एक सौ सतहत्तर दशमलव नौ है, औसत लागत सबसे कम है, वहाँ पर इसको सीमांत लागत का बिंदु काटेगा, जिसे हम एक ग्राफ के द्वारा समझेंगे। आइए इसका एक ग्राफ देखते हैं। यहाँ पर हमने रेखा ओ एक्स अक्ष पर उत्पादन की मात्रा और रेखा ओ वाई पर लागत को लिया हुआ है। पहले हम इसमें औसत लागत वक्र का निर्माण करेंगे। जब हम उत्पादन की एक इकाई का प्रयोग करते हैं तो औसत लागत आठ सौ रुपए, दो इकाई का प्रयोग करने पर 450, तीन इकाई का प्रयोग करने पर 316.7, चार इकाई का प्रयोग करने पर 245, पाँच इकाई का प्रयोग करने पर 200, छह इकाई का प्रयोग करने पर एक सौ तिरासी, सात इकाई का प्रयोग करने पर एक सौ सतहत्तर दशमलव नौ, आठ इकाई का प्रयोग करने पर एक सौ सत्तासी दशमलव पाँच, नौ इकाई का प्रयोग करने पर दो सौ बाईस दशमलव दो और दस इकाई का प्रयोग करने पर दो सौ अस्सी रुपए हो जाती है। इसके आधार पर जब हम एक वक्र का निर्माण करते हैं तो हम देख रहे हैं कि ये जो हमको ए सी वक्र मिलता है ये यू आकृति का बनता है। अब हम एम सी वक्र यानी कि मार्जिनल कॉस्ट कर्व सीमांत लागत वक्र का निर्माण करेंगे। तो हम देखते हैं कि जब उत्पादन की एक इकाई का प्रयोग हम कर रहे थे तो सीमांत लागत तीन सौ रुपए। जब हमने उत्पादन की दो इकाई का प्रयोग किया, एक से बढ़ाकर दो कर दिया तो सीमांत लागत सौ रुपए। तीन इकाई का प्रयोग करने पर पचास, चार इकाई का प्रयोग करने पर तीस, पांच इकाई का प्रयोग करने पर बीस, छह इकाई का प्रयोग करने पर सौ, सात इकाई का प्रयोग करने पर एक सौ पचास, आठ इकाई का प्रयोग करने पर दो सौ पचास, नौ इकाई का प्रयोग करने पर पाँच सौ और दस इकाई का जब हमने प्रयोग किया तो आठ सौ रुपए हो जाती है।
अब हम इसके आधार पर हमने एक एमसी वक्र का निर्माण किया। अब हम देखते हैं कि यहाँ पर यू आकार का एक हमको अंग्रेज़ी के यू आकार का एक शेप प्राप्त होता है। ऐसे इसलिए होता है क्योंकि उत्पादन के क्षेत्र में ये परिवर्तनशील अनुपातों का नियम यहाँ पर लागू हुआ है, जिसके बारे में हमने पहले पढ़ा है। यहाँ पर जो P बिंदु है वो औसत लागत वक्र का न्यूनतम बिंदु है, जैसे कि हमने टेबल में देखा था। ये सीमांत लागत वक्र यानी MC और औसत लागत वक्र AC को इसी न्यूनतम बिंदु, ये जो P बिंदु है इस पर काटता है और कटाव बिंदु से फिर वो धीरे धीरे हमने जैसे टेबल में भी देखा ये ऊपर बढ़ना शुरू कर देता है। इस बिंदु के पहले जहाँ पर औसत लागत वक्र AC ऊपर से नीचे की ओर गिर रहा है, यहाँ हम देख रहे हैं, यहाँ पे सीमांत लागत वक्र MC भी ऊपर से नीचे की ओर गिर रहा है। इस चित्र से स्पष्ट हो रहा है कि सीमांत लागत वक्र जो है वो औसत लागत वक्र यानी कि AC से नीचे है। P बिंदु के बाद हम देखते हैं कि ये जो औसत लागत वक्र है ये AC के ऊपर की ओर बढ़ने लगता है और इस समय सीमांत लागत वक्र यानी कि MC जो है वो भी बढ़ने लगता है। लेकिन फिर भी हम टेबल के अकॉर्डिंग देखते हैं कि सीमांत लागत वक्र में जो वृद्धि है, जो बढ़ने की उसकी स्पीड है, वो औसत लागत वक्र से अभी भी कम है।
अब बात करते हैं हम आगम की अवधारणाओं की। आगम यानी कि आय। एक उत्पादक जब विभिन्न साधनों का प्रयोग करके वस्तुओं का उत्पादन करता है तो उस पूरे उत्पादन को बेचने के बाद उसको जो भी आय प्राप्त होती है, विक्रय मूल्य जो होता है वस्तुओं का, उसमें सारी लागतें जुड़ी हुई होती है। जैसे कि हम पहले भी हमने जाना है कि लागतें जुड़ी हुई रहती हैं, उसमें हम जो उत्पादक जो होता है अपना लाभ जोड़ता है और उसके बाद फिर वो उससे अपने विक्रय मूल्य निर्धारित करता है। तो उस बेची गई वस्तु पर वास्तव में उसको कितनी आय हुई, ये आगम की अवधारणाओं के अंतर्गत हम देखेंगे। आगम की अवधारणाओं की अगर हम बात करें तो हम इसे तीन अलग-अलग स्टेप में वर्गीकृत करके देखेंगे। पहला जो आएगा वो आएगा कुल आय या कुल आगम, जिसे हम कहेंगे टोटल रेवेन्यू। दूसरा जो है वो है औसत आय या औसत आगम या एवरेज रेवेन्यू। और तीसरा जो है वो है सीमांत आय या सीमांत आगम या मार्जिनल रेवेन्यू। कुल आय की अगर हम बात करते हैं ना कि कुल आगम या टोटल रेवेन्यू की बात करते हैं, तो बहुत साधारण सी बात है कि एक उत्पादक ने जो भी अपना उत्पादन बेचा उससे उसको जो कुल आय मिली बिक्री के रूप में, वो उसकी कुल आगम कुल आय कहलाएगी। जैसे कि पंद्रह इकाइयों को बेचा गया, एक इकाई का मूल्य दस रुपए निर्धारित किया गया, तो कुल मिलाकर उसको एक सौ पचास रुपए आय हुई। तो ये जो एक सौ पचास रुपए की आय है वो कुल आय या कुल आगम या टोटल रेवेन्यू कहलाएगी।
वैसे ही अगर हम औसत आय या औसत आगम की बात करें तो जब हम कुल आय हमने कैलकुलेट कर ली तो हम एक सीधा सा फॉर्मूला लगा देते हैं, औसत आय बराबर कुल आय बटे बेची गई इकाइयों की संख्या। जैसे कि हमने देखा कि पंद्रह इकाइयां दस रुपए के हिसाब से हमने एक सौ पचास रुपए में बेची, ये दस इकाइयों की आय है, लेकिन हमको एक इकाई की चाहिए, अगर औसत चाहिए तो हम इकाइयों की संख्या से इसको भाग दे देंगे, यानी कि अगर हम दस से इसको भाग दे देंगे तो पंद्रह रुपए जो है वो हमारी औसत आय हो जाएगी। तीसरी हम बात करते हैं सीमांत आय की। हमने देखा सीमांत उपयोगिता, सीमांत लागत, सीमांत उत्पादकता। वैसे ही एक अवधारणा है सीमांत आय, यानी अंतिम वस्तु के विक्रय से जो हमको आय हो रही है वो सीमांत आय, जिसे हम एक फॉर्मूले से ऐसे भी कैलकुलेट कर सकते हैं, M R equal to T R N minus T R N minus one. इसे हम एक उदाहरण से इस तरह भी समझ सकते हैं कि हमने बीस इकाई को दस रुपए प्रति इकाई के हिसाब से बेचा, यानी कि दो सौ रुपए हमको आय हुई। बीस इकाई के लिए हमको दो सौ रुपए आय हुई। उसके बाद हमने इक्कीस इकाई को बारह रुपए प्रति इकाई के हिसाब से बेचा, यहाँ पर हमको दो सौ बावन रुपए की आय हुई। इकाइयों में डिफरेंस आता है, पहले बीस और फिर इक्कीस, यानी कि एक इकाई अतिरिक्त जुड़ गई वहां पर। आय में डिफरेंस आता है, दो सौ पहले थी अब दो सौ बावन हो गई, यानी कि बावन रुपए की अतिरिक्त आय हुई है। तो हम ये मान सकते हैं कि ये जो बावन रुपए की अतिरिक्त आय है इसको यहाँ पर हम सीमांत आय कह सकते हैं। अब ये कुल आय, औसत आय और सीमांत आय की इस पूरी प्रक्रिया को आइए एक टेबल और ग्राफ के द्वारा और अधिक अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं।
कुल आय, औसत आय और सीमांत आय में संबंध को स्पष्ट करने के लिए हम एक टेबल और ग्राफ का प्रयोग करेंगे। इस टेबल में हम देख रहे हैं कि बेची गई इकाइयों की संख्या में किस प्रकार वृद्धि होती जा रही है। इस वृद्धि का कुल आय, औसत आय और सीमांत आय पर किस प्रकार प्रभाव पड़ रहा है। बेची गई इकाई की संख्या जब एक थी उस समय कुल आय 10, औसत आय 10 और सीमांत आय भी 10 थी। जब बेची गई इकाई की संख्या 2 हो गई तो कुल आय बढ़कर 18 हो गई। ऐसी दशा में औसत आय 9 और सीमांत आय 8 हो गई। यहाँ औसत आय और सीमांत आय के लिए हम उन्हीं फॉर्मूलों का प्रयोग करेंगे जो इसके पहले हमने औसत आय और सीमांत आय की कैलकुलेशन के लिए देखे हैं। यानी कि औसत आय निकालने के लिए हम कुल आय को बेची गई इकाइयों की संख्या से भाग देंगे। जैसे कि कुल आय 18 है, बेची गई इकाइयों की संख्या 2 है, तो 18 को 2 से हम भाग देंगे तो औसत आय हमें 9 प्राप्त होगी।
उसी प्रकार सीमांत आय निकालने के लिए हम पहले की आय और अभी की आय में हुए परिवर्तन को देखेंगे, यानी कि इसके पहले आय जो थी वो 10 थी और अब बढ़कर 18 हो गई तो 8 रुपए का परिवर्तन आया है, जो कि दूसरी कंडीशन में सीमांत आय कहलाएगा। ठीक इसी प्रकार जब तीन इकाइयाँ बेची गई तो कुल आय 24, औसत आय 8, यानी कि 24 को हम तीन से जब भाग देंगे तो औसत आय हमें 8 प्राप्त होगी। ठीक उसी प्रकार सीमांत आय 6, यानी कि 24 में से जब 18 माइनस करेंगे तो हम देखेंगे कि 6 इकाइयों का परिवर्तन यहाँ पे 6 रुपए का परिवर्तन यहाँ पे हुआ है, तो सीमांत आय जो है वो 6 रुपए होगी। जब चार इकाइयाँ बेची गई तो कुल आय 24 से बढ़कर 28 रुपए हो गई। इस कंडीशन में जब हम 28 को 4 से भाग देते हैं तो औसत आय सात रुपए हो जाती है और सीमांत आय निकालने के लिए जब हम 28 माइनस चौबीस करते हैं तो सीमांत आय हमको चार रुपए मिलती है। अगली दशा में जब पाँच इकाइयाँ बेची गई तो कुल आय तीस रुपए हुई। इस दशा में कुल आय के आधार पर जब हमने औसत आय निकाला, यानी कि 30 को जब हमने पांच से भाग दिया तो औसत आय हमें छह मिली और सीमांत आय निकालने के लिए हमने 30 माइनस अट्ठाईस किया तो हमको सीमांत आय दो रुपए मिल गई। इस तरह से हम देखते हैं कि जब हम बेची गई इकाइयां हमें छह मिलती हैं, फिर सात, फिर आठ, यानी कि बेची गई इकाइयों की संख्या में वृद्धि होती जाती है, तो कुल आय जो है वो एक समय के बाद घटता चला जा रहा है। यानी कि छठवीं इकाई को जब बेचा गया तो कुल आय तीस हुआ, तीस रुपए हुई। जब हम तीस को छह से भाग देंगे तो पांच रुपए की हमको औसत आय मिली। अब आप यहाँ पे देख रहे हैं कि औसत आय जो है वो घटनी शुरू हो गई है। सीमांत आय की अगर हम बात करें तो हम देखते हैं कि पांचवी इकाई के बिक्री पर भी वो तीस थी और छठवीं इकाई के विक्रय पर भी वो तीस ही है, यानी कि अगर तीस माइनस तीस हम करते हैं तो सीमांत आय यहाँ पर शून्य ही आती है। अब जब हम सात इकाइयों की बिक्री यहाँ करते हैं तो हम देखते हैं कि कुल आय जो है वो घटकर अट्ठाईस रुपए हो गई। इस कंडीशन में औसत आय अगर हम निकालते हैं, यानी कि 28 को हम सात से भाग देते हैं तो हम देखते हैं कि औसत आय चार रुपए मिलती है, जो कि ऊपर जितनी भी औसत आय है उससे कम हो गई है, यानी कि अब घटनी शुरू हो गई है। और अगर हम सीमांत आय की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि 28 माइनस तीस अगर हम करते हैं तो माइनस दो, यानी कि घटती हुई अवस्था में, ऋणात्मक अवस्था में हमको सीमांत आय प्राप्त हो रही है।
इस पूरी तालिका को देखने से एक बात साफ़ हो जाती है कि जब हम अतिरिक्त इकाई बेचने के लिए कीमत में कटौती करते हैं तो उस समय फर्म में वस्तु की एक इकाई को बेचते हैं तो औसत आय, कुल आय और सीमांत आय यहाँ पे सभी दस रुपए हैं। लेकिन जब वही वस्तु की दो इकाई बेचते हैं तो जो कीमत है वो कटौती होके नौ रुपए प्रति इकाई कर दी जाती है। अब इससे उसकी कुल आय क्या हो जाती है? अठारह रुपए हो जाती है। तो इस पूरी तालिका से ये स्पष्ट हो जाता है कि जब कुल आय वस्तु की मात्रा में प्रति इकाई कीमत से गुणा करके प्राप्त की गई है तो सीमांत आय को क्रमशः कुल आय में अंतर के आधार पर निकालकर प्राप्त कर लिया जा सकता है। एक चीज़ और यहाँ पर हमको देखने को मिलती है कि जब कुल आय बढ़ती है, यानी कि आप टेबल में देख रहे हैं कि जब कुल आय बढ़ती जा रही है तो सीमांत आय धनात्मक है, तब तक वो धनात्मक बनी हुई है। यानी कि पहली से लेकर जब हम पांचवी से पांचवी इकाई तक का, को हम बेचते हैं, तब हम देखते हैं कि कुल आय के बढ़ने के साथ साथ सीमांत आय धनात्मक बनी हुई है। तो पाँच इकाइयों तक ही ये धनात्मक है, लेकिन उसके बाद जब हम यहाँ पर बेचते हैं तो हम देखते हैं कि सातवीं इकाई को जब हमने सात इकाई को बेचा तो जो सीमांत आय है वो घटती जाती है और यानी कि ऋणात्मक होती जाती है। एक संबंध हम ये भी बता सकते हैं कि जब औसत आय घटती है, टेबल को हम देख के बता सकते हैं कि जब औसत आय घटती है तो सीमांत आय भी घटती है। यहाँ पे हम देख रहे हैं कि औसत आय जो है वो छह से घट के पाँच हो गई, तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि सीमांत आय भी जो है वो चार से दो होने के बाद शून्य हो गई। तो ये एक संबंध है कि जब औसत आय घटती है तो सीमांत आय भी घटती है, किंतु सीमांत आय में जो कमी की दर है वो अधिक है। जैसे आप औसत आय देख रहे हैं कि वो छह से घट के पाँच हुई, लेकिन सीमांत आय जो है वो बिल्कुल शून्य हो गई। तो ये जो पूरा टेबल है वो बता रहा है कि किस प्रकार से कुल आय का औसत आय और सीमांत आय पर प्रभाव पड़ता है और क्या इन तीनों में आपस में संबंध है। इस पूरे टेबल को हम एक रेखा चित्र के द्वारा देखेंगे। हम देखते हैं कि यहाँ पर रेखा ओ एक्स अक्ष पर हमने वस्तु की बेची गई इकाइयाँ ली हुई हैं और रेखा ओ वाई पर हमने वस्तु की लागत को लिया हुआ है। पहले हम यहाँ कुल आय के लिए वक्र का निर्माण करेंगे। जब हम कुल आय वक्र बनाएँगे तो हम देखते हैं कि एक इकाई बेचने पर कुल आय दस हुई, दो इकाई बेचने पर कुल आय अठारह, तीन इकाई बेचने पर कुल आय चौबीस, चार इकाई बेचने पर कुल आय अट्ठाईस, पाँच इकाई बेचने पर तीस, छह इकाई बेचने पर तीस, सात इकाई बेचने पर अट्ठाईस और आठ इकाई बेचने पर चौबीस हो जाती है। इस प्रकार हमको यहाँ पर एक कुल आय वक्र, जिसे हम टी आर से प्रदर्शित करते हैं, टोटल रेवेन्यू कर्व हमको मिलता है, जो स्पष्ट रूप से दिख रहा है कि नीचे से ऊपर बहुत स्पीड में ये बढ़ता हुआ जाता है और एक निश्चित समय के पश्चात वापस नीचे गिरने लगता है।
औसत आय वक्र का अगर हम निर्माण करें तो हम देखते हैं कि जब बेची गई इकाई एक थी तो औसत आय दस रुपए थी। जब बेची गई इकाई दो हो गई तो औसत आय नौ रुपए हो गई। बेची गई इकाई जब तीन हो गई तो औसत आय आठ रुपए हो गई। बेची गई इकाई के चार होने पर औसत आय सात रुपए हो गई। बेची गई इकाई के पाँच होने पर औसत आय छह रुपए हो गई। बेची गई इकाई की संख्या छह होने पर औसत आय घटकर पाँच रुपए हो गई। बेची गई इकाई की संख्या जब सात हुई तो औसत आय और घटी, चार रुपए हो गई। और जब बेची गई इकाई की संख्या आठ हो गई तो औसत आय घटकर तीन हो गई। यहाँ पर हमको जो ए आर वक्र मिल रहा है वो भी ये प्रदर्शित कर रहा है कि जैसे जैसे बेची गई इकाइयों की संख्या में वृद्धि होती गई वैसे वैसे औसत आय धीरे धीरे घटती गई, जिसे हम ए आर वक्र से यहाँ प्रदर्शित कर रहे हैं। तीसरी दशा में जब बेची गई इकाइयों का सीमांत आय पर प्रभाव हम देखते हैं तो हम देख रहे हैं कि जब बेची गई इकाई एक थी तो सीमांत आय दस रुपए थी, जब बेची गई इकाई दो हो गई तो सीमांत आय आठ हो गई, जब बेची गई इकाई तीन हुई तो सीमांत आय छह हो गई, जब बेची गई इकाई चार हो गई तो सीमांत आय चार हो गई, बेची गई इकाई के पाँच होने पर सीमांत आय दो हो गई, बेची गई इकाई के छह होने पर सीमांत आय शून्य, बेची गई इकाई के सात होने पर सीमांत आय घटकर यानी कि ऋणात्मक होकर माइनस टू हो गई और आठवीं जब आठ इकाइयों को बेचा गया तो और घटकर वो माइनस फोर हो गई। तो सीमांत आय का ये जो कर्व हमको मिलता है, ये वक्र मिलता है हमको, ये बताता है कि किस प्रकार जैसे जैसे बेची गई इकाइयों की संख्या में वृद्धि होती गई, सीमांत आय धीरे धीरे घटती गई। एक समय पर हम यहाँ पे देख रहे हैं कि वो शून्य हो गई और यही एक ऐसा वक्र है जो एक्स रेखा को काटते हुए आगे बढ़ जाता है, यानी कि ऋणात्मक होने की स्थिति भी इसमें आ सकती है। इस पूरे रेखा चित्र से हमको कुछ बातें स्पष्ट हो जाती हैं कि इस पूरे रेखा चित्र में जब कुल आय वक्र यानी कि टी आर ए बिंदु तक बढ़ता जाता है तो सीमांत आय यानी कि एम आर, हम टेबल में भी देखते हैं कि वो धनात्मक है, यानी कि इससे स्पष्ट है कि एम आर रेखा जो है वो सी बिंदु तक तो धनात्मक है, लेकिन जब ये कुल आय वक्र यानी कि टी आर ए से बी बिंदु तक घटने लगती है, जैसे कि हम यहाँ पे देख रहे हैं ए से बी बिंदु तक ये जब घटने लगती है तो सीमांत आय वक्र एम आर वक्र जो है वो ऋणात्मक हो जाता है और एम आर वक्र सी बिंदु के पश्चात ऋणात्मक हो गया है, यहाँ पर स्पष्ट रूप से दिख रहा है।
अब यहाँ पर जब औसत आय वक्र यानी कि ए आर वक्र गिरने लगता है तो सीमांत आय वक्र एम आर भी हम देख रहे हैं कि वो भी गिरने लगता है। किंतु एम आर वक्र में जो गिरावट है वो ए आर वक्र की गिरावट की दर से काफ़ी अधिक है, जैसे कि हमने टेबल में भी देखा था। और वक्र में अगर हम देखते हैं तो दिख रहा है कि एम आर वक्र जो है वो ए आर वक्र से नीचे जा रहा है। यहाँ पे उत्पादन की मात्रा ओ सी हो जाती है। तो इसके उत्पादन बढ़ने पर सीमांत आय वक्र जो है वो ऋणात्मक हो जाता है। अब अगर औसत आय वक्र की बात करें तो हम यहाँ पे देख रहे हैं कि ये बाएँ से दाएँ नीचे की ओर गिरता हुआ है। इसका अर्थ ये है कि जब वस्तु की अतिरिक्त इकाई का, को बेचने के लिए हमने उसकी मूल्य में कटौती की, मूल्य में जब कमी की, यानी कि ये जो मूल्य में कटौती है ये सभी इकाइयों में की जाती है जिन इकाइयों को हम बेचते हैं, तो इसलिए जो औसत आय वक्र है वो नीचे की ओर गिरता हुआ हमको मिलता है। सीमांत आय वक्र यानी कि एम आर कर्व की हम बात करें तो हम देखते हैं कि ये बाएँ से दाएँ नीचे की ओर गिरता हुआ वक्र है, लेकिन फिर भी सीमांत आय वक्र में जो गिरावट की दर है वो अभी भी अधिक बनी हुई है। इसका एक कारण ये भी हो सकता है कि अतिरिक्त इकाई बेचने के लिए वस्तु के मूल्य में हमको कटौती करनी पड़ी है।
तो आपने देखा कि किस तरह से ये तीनों आय एक दूसरे से संबंधित होती हैं और उत्पादन की मात्रा में की गई वृद्धि का या उत्पादन के साधनों में की गई वृद्धि का इन पर क्या प्रभाव पड़ता है। अब हम देखते हैं कि अब तक हमने आगम की जो अवधारणाओं को देखा, कुल मिलाकर कीमत विश्लेषण में इनका क्या महत्व है। कीमत निर्धारण या कीमत विश्लेषण की अगर हम बात करें तो ये पूरी की पूरी प्रक्रिया इसी अध्याय पर आधारित है। संतुलन की मात्रा का ये निर्धारण करता है। जब हम लागत की बात करते हैं, जब हम उत्पादन के मात्रा में वृद्धि की बात करते हैं, तो यहाँ पर हम ये देखते हैं कि हमने संबंधों को देखा कि जब हमने उत्पादन की मात्रा में वृद्धि की तो औसत लागत क्या आई, सीमांत लागत क्या आई या कुल लागत क्या आई। कहीं ना कहीं कीमत निर्धारण से जस्ट पहले हमको लागतों पर एक विचार करना पड़ता है कि कुल लागत कितनी आई, क्योंकि लागत ही एक वह मूल्य होता है, अंतिम मूल्य, जिसपे हम अपना जो उत्पादक जो होता है वो अपना प्रॉफिट जोड़ के उसके बाद विक्रय मूल्य का निर्धारण यानी कि उस वस्तु की कीमत का निर्धारण करता है। तो एक तो इस दृष्टिकोण से काफी महत्वपूर्ण है। दूसरी बात हम करते हैं कि कीमत निर्धारण। कीमत निर्धारण भी कहीं ना कहीं लागत का ही एक अंग है। लागत जैसे अभी हमने देखा सेम टू सेम की कीमत जब हमको पता चल जाएगी उसके बाद, लागत जब हमको पता चल जाएगी उसके बाद ही हम लाभ उसमें निकालकर कीमत का निर्धारण कर पाएंगे।
अगर हम संतुलन की बात करें तो यहाँ पर हमको सब चीजों में संतुलन देखना पड़ता है। अभी तक हम जब ग्राफ और टेबल का अध्ययन कर रहे थे तो हमने देखा कि किस प्रकार औसत आय, सीमांत आय और कुल आय में संबंधों को हमने देखा, कुल लागत, औसत लागत और सीमांत लागत में हमने संबंधों को देखा। तो कहीं ना कहीं ये सारे जो फैक्टर है वो आपस में एक दूसरे से संबंधित है, यानी कहीं ना कहीं संतुलन को भी दर्शाते हैं। उसके बाद अगर हम लाभ हानि का अनुमान लगाएं तो हमने देखा कि किस प्रकार हम लागत में लाभ जोड़ने के बाद जो विक्रय मूल्य है वो निर्धारित करते हैं, या फिर हम कहें कि विक्रय मूल्य से जब हम लागत को घटा देते हैं तो हम लाभ या हानि का अनुमान आसानी से लगा सकते हैं। तो ये सारी कैलकुलेशन हम इसी के अंतर्गत करते हैं, इसलिए भी ये महत्वपूर्ण है। अब अगर हम कीमत परिवर्तन की बात करें तो हमने पूरे अध्याय में देखा कि हमेशा हमने इस चीज़ का अध्ययन किया कि वस्तु के उत्पादन की मात्रा में या साधनों में जैसे जैसे हम वृद्धि करते जाते हैं तो साधनों में वृद्धि करने से उत्पादन पर क्या प्रभाव पड़ता है और उत्पादन पे जो प्रभाव पड़ा है उससे लागत में क्या कमी या वृद्धि हुई है। कुल मिलाकर ये सारे फैक्टर ही हैं जो कीमत को निर्धारित करते हैं, यानी कि ये कहा जा सकता है कि कीमत के प्रभाव का अध्ययन भी हम इन्हीं विश्लेषणों विश्लेषणों के आधार पर हम करते हैं। इस पूरे अध्याय में हमने देखा कि किस प्रकार एक उत्पादक हमेशा प्रयत्नशील रहता है अपने पूरे उत्पादन प्रक्रिया में कुछ नया करने का, हमेशा एक जोड़ तोड़ में लगे रहता है कि कब किस समय वो उत्पादन में किन साधनों में कैसे वृद्धि करे या अगर कहीं कमी करनी है तो कैसे कमी करे। कुल मिलाकर उसका एक महत्वपूर्ण ध्येय यही रहता है कि कैसे वो कम से कम लागत में अधिकतम उत्पादन प्राप्त करे और ज़्यादा से ज़्यादा लाभ भी प्राप्त करे और उसका जो व्यवसाय है उसको वो बहुत अच्छे से स्थापित भी कर सके।